आज हम बनाएंगे मसाले वाली दही बिंडी जो खाने में बहुत स्वाधिस्ट होती है और हम इसे एकदम आसान तरीके से बनाएंगे लेकिन टेस्ट ऐसा आएगा जैसे आप रेस्टरंट में खाते है न दही बिंडी वैसा तो चलिए हम इसे बनाते हैं हेलो एब्रिवन अभी का फूट प्रॉट एक राएकिचन में तो आप बिंडी बिंडी बनाने के लिए पनाने के लिए नीजी हमने यह विल ऐसे बिंडी ले लेगे और काट ले udah फिए हम इसे बीच से काट लेगे अगर बिंडिया जादे लमबे है तह आप इसे 3 भागों में काट लिजे तो ऐसे करके मैं सारी बिंडिया काट लूँगी तो अगर आप मेरी चैनल पर नए है तो मेरी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए शेर कीजिए तो मैंने सारी बिंडिया को काट लिया है इस तरीके से और न मैं ऐसे एक mixing ball में ऐसे डाल दूँगी सभी बिंडियों को अब एक बात याद रखे कि बिंडियों को पहले दो ले अच्छे से जब बिंडिया गोटी रहती है तो उसे दो ले और दो कर पोच ले उसके बाद इसे काटे तो यहां मैंने नमक ले लिया है थोड़ा से बिंडियों के उपर और मैं थोड़ी इसमें हल्दी डालूँगी अभी तो यह मैंने थोड़ी हल्दी ले लिया है यह प्रोसेस आप जरूर करें इस रेसिपी का टेस्ट बहुत अच्छा आता है और मैंने यह थोड़ी सी लाल मिर्च ले लिया आप तोड़ा तोड़ा ही ले क्योंकि हमें ग्रेवी में भी यह सब डालना है तो आप बिल्कुल तोड़ा तोड़ा ले तो मैं इस तरह से भी मि हमारमोजा तो मैं इसमें तेल डालूंगे सा देल दाला है अगर आप चिस भी तेल से खाना बनाते हों आप उस तेल में इससे फ्रॐ कर सकते हैं तो मैंने सार्ण Tल डाल दिया, मैं इसमें सारी बिंडियों को डाल दूंगे तोई मैं ढख दूँगी थोड़ी देर के लिए डख कर पकाने से यह तोड़ा जल्दी सौफ्ट हो जाएगा तो मैं इसे अभी डख दूँगी तो मैंने सब बिंडियों के से मिक्स करके फिर मैंने इसे डख दिया और यह जो प्राइपिन का डखकनत न इसे मैंने एक लॉंग लेक और दही में मैं डालूँगी यह एक चमच बेसन और यह मैंने धनिया पॉर्डर ले लिया है और यह मैंने थोड़ा सा जीरा पॉर्डर ले लिया है और यह मैंने थोड़ी सी हल्दी ले लिया है और यह मैंने थोड़ा सा लाल मिर्च ले लिया है तो आपना कश्मीरी लाल म तो अब हम इसे मिक्स करके एक लंब स्प्रिक पेस्ट बनाएंगे तो यह जो मसाला है इसी से हमारी दही बिंडी बनेगी और यह आपको बहुत पसंद आएगी रेसीपी वीडियो में आगे बने रहे हैं मैं आपको ऐसे कुछ खास टिप सें ट्रिक बताऊंगी जिससे आपक बिंडी एक तम सूपर टेस्टी बनेगी तो अब मैं डक्कन को अटा के बिंडीयो को चेक करूंगी तो मेरी बिंडीयो 90% तक पक चुकी है तो इसे हम इतना ही पकाना है कि 90% यह इसमें पके और बाकी हम उसे ग्रेवी में पकाएंगे तो मैं इसे बिंडीयों के एक बढ़ चला लूँगी इस तरीके से तो आप भी इसे इस तरीके से चला ले दे कि बिंडियों में एक भी लसलसापन नहीं है न तो इसे मैं इस तरीके से कर लूँगी और ये मेरा अच्छे से फ्राई होगे तो अब हम इसे साइड में रख देते हैं और चलते हैं इसकी ग्रेवी की तियारी करने के लिए तो कडाई मैंने ले लिया, कडाई गर्म होगे तो मैं इसमें तेल डाल रहे हूँ तो यह मैंने तेल डाल दिया और मैं अभी इसमें थोड़ा से जीरा डाल दूँगे, यह मैंने जीरा डाल दिया है इससे इसका फ्लेवर बहुत अच्छा हता है यह रेसिपी आप रोटी पूड़ी नान के साथ खा सकते हैं चावल के साथ खा सकते हैं आपको बहुत पसंद आएगी तो यहां मैंने बारी कटवा प्यास डाल दिया अब हमें प्यास को अच्छे से बूनना है तो मैं इसे अच् करें तो आपकी यह दही बिंडी मसाला है रहे बहुत टेस्टी बनेगी तो प्यास को हमें एक दम गॉल्डन ब्राउन होने तक पकाना है यह मैंने बून लिया अब मैंAS टरमाटर डाल दूंगी तो मैंने टरमाटर डाल दिया है एक बार मिक्स कर लेंगे हम अब इसमें डा तो इसे डालने के बाद आप continue चलाते रहें, तो यह दो step आप follow करेंगे तो आप दही का कोई भी recipe बनाई है, तो दही फटेगी नहीं, तो मैं ऐसे continue इस तरह से चलाओंगी, क्योंकि इसमें बेशन भी है, तो हमें इसे चलाते रहना है ता कि दही और बेशन में लंस ना बने, तो मैं इसे चला चला के तब तक भूनूंगी, जब तक यह पूरा तेल साइट से ना छोड़ दे, तो यह देखिए दीरे दीरे तेल भी चोड़ रहा और यह मसाला एक जगा आ गया ना, मतलब यह भून चुकी है थोड़ी से, तो देखिए यह भूनते भूनते यह तेल आ तो यह मैं भून रही हूं और मसाला मेरा भून चुका है, फिर से तेल वापस से किनारे किनारे से आ रहा है, तो मैं अभी इसमें पानी डाल दिया इसमें, अभी हम इसे लगातार ना, कंटीनू ऐसे हिला हिला के, अच्छे से एक इक तम स्मूथ ग्रेवी बनाएंगे, तो मैं इसमें हरी मिर्च मैंने डालाया और मैंने इसमें थोड़ा नमक डालाया, तो नमक आप स्वाद अनुसार डाले, आपको याद रखना कि आपने बिंडियों में भी नमक डाला था, तो मैं अच्छे से मिक्स कर लोगी, और इसमें उबाला गया, तो मैं इसमें थोड़ी आपो बनाए आपको बिलकुल रेस्टरेंट जासा टेस्ट आएगा, जिस विदी से मैं बता रहे हूं ना एक बड़ बना कर जरूर ट्राय करें, तो यह मैं जब को एक बार मिक्स कर दूंगी, एक बार मैं अच्छे से मिक्स करने के बाद, हम इसमे अपनी बिंडियां डालें तो यह देखें मैंने जो फ्राइ करके बिंडिया रखी थी न आप इसमें दीरे दीरे इससे डाल देंगे और आप देखें बिंडियों में लसलसापन भी नहीं अच्छे से फ्राइ भी हो गई है और टूटी भी नहीं है हमारी बिंडि तो अब मैं इस ग्रेवी के साथ और डाले कि दही चेस्त का बैलेंस करने के लिए चीनी की जरुधती है तो पीले द्सम regulate के एफ थी के बराबर अर उनल आपने की जिरुधक हुए आठ लाउना दोती कीं m2 जड़ी डाला टेस्त जा बहुत बेखनां आपकन को अटा के देखोंगी तो यह देखिए हमारी रेसिपी तयार दही बिंडी मसाले वाली दही बिंडी तो आप एक बर इस तरीके से बनाए आपको पसंद आएगी तो यह मेरा बन चुका है अब देखिए और यह खाने में बहुत तेस्टी लगेगा तो चलिए हम इसे सर्व करते हैं तो अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आईए हो तो वीडियो को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें तो यह मैं आपको सर्व करके दिखाती हूँ और अगर आपको मुझसे कुछ और रेशी पिछी है तो कॉमेंट सेक्षन पर मुझे कॉमेंट करें तो यह दिखें यम्मी टेस्टी सी मसाले वाली दई बिंडी रेडी है आप इसे रोटी पूड़ी नान पराटे के साथ काए आपको बहुत पसंद आएगी थैंक्यू फॉर वाचिंग